दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को एक ऐसी call setting के बारे में बताएंगे जिसे जानना हर किसी को बहुत जरूरी है जैसा कि दोस्तो आप जब भी अपने phone से किसी को call करते हैं उस समय क्या होता है कि जब आप किसी को call करते हैं यहां से इस तरीके से जब किसी को call करते हैं तो होता क्या है कि उसका नाम के साथ साथ उसका mobile number भी यहां पर so होता है जैसे कि आप देख रहे हैं यहां mobile number भी so होता है और आप चाहते हो कि यह जो mobile number यहाँ पर सोख हो रहा है यह mobile number यहाँ पर सोख ना हो ठीक है यहाँ पर सिर्फ नाम नाम सोख हो mobile number यहाँ पर नहीं दिखना चाहिए जब हम किसी को call करे तो उसका mobile number इस screen पर नहीं दिखना चाहिए सिर्फ नाम दिखाई दे या जब हमें कोई call करे, imported call हमारे phone पर आए, तो वहाँ पर क्या हो कि हमारा जो mobile number है वह शरीफ नहीं दिखना चाहिए शरीफ नाम दिखना चाहिए तो उसके लिए आप अपने phone में एक setting करोगे, तो इस trick को use कर सकते हैं, तो दोस्तों वह कौन सी setting है, इस video में बताने वाला हूँ तो दोस्तों, वीडियो बहुत ही helpful होगी इसलिए वीडियो को पुरा complete जरूर देखिएगा और हमारी वीडियो helpful लगे, तो वीडियो को एक like कर कर जाईएगा, और channel को भी साथे साथ साथ subscribe ही कर लिजेगा, आता है तो मेरे phone में यहाँ पर दिख रहा है, इस पर click करना है, और setting का option है setting के option पर click करना है अब जैसी setting पर click करेंगे, थोड़ा सा नीचे scroll करेंगे, तो आपको यहाँ पर एक setting दिखेगा, other call setting का इसके उपर में click करना है जैसे click करेंगे तो आपको यहाँ पर देखेंगे कि तीसरे नमबर पर एक option है so contact number in calls ठीक है अगर आप चाहते हो कि contact number so होखे call करते समय तो यह button को on रहने देना है अगर आप चाहते हो कि नहीं जब हम किसी को call करें तो contact number जो है so ना हो तो इस button को सिर्फ आपको off कर देना है इतना सा काम आपको करना है अब क्या होगा कि जब आप किसी को इस डाइलर से call करोगे तो वहाँ पर उसकी mobile number दिखाई नहीं देगा शिर्फ नाम नाम दिखाई देगा और जब भी आपको कोई call करेंगा तो उसका mobile number दिखाई नहीं होगा तो छोटी सी setting के बारे में कर रहे थे बाद वीडियो छी लगी तो वीडियो को like और चैनल को subscribe करना मत भूलेगा